Unplant Pregnancy को आप कैसे रोख सकते हैं? तो सबसे पहले बात करते हैं barrier methods की barrier methods याने की condoms यह male condoms भी हो सकते हैं और female condoms भी हो सकते हैं यह एक लौता method है जिससे आप अपने आपको sexually transmitted infections से भी बजा सकते हैं male and female condoms के अलावा बाकी barrier methods भी होते हैं जैसे की dutch caps, cervical caps, कुछ vaginal sponges होते हैं spermacidal jellies होती हैं जो की साथ में use की जा सकती हैं यह hormonal methods याने की birth control pills तो जो गर्द निरोदग गोलिया होती हैं उनको हम birth control pills कहते हैं hormonal contraceptives जो होते हैं उनको और भी तरह से लिया जा सकता है अगर आप रोज गोली नहीं खाना चाहते हैं तो एक ring form आती है जो आपके vagina में insert हो जाती है जो की आप हर महीने change करते रह सकते हैं अब इसके अलावा कुछ ऐसे भी hormonal injections होते हैं जो आप थोड़ी लंबे time के लिए ले सकते हैं तीसरा तरीका है intra uterine device इसको हम commonly multi load या copperty कहते हैं जो की doctor आपके uterus में insert कर देते हैं और ये तीन साल या 5 साल या 10 साल तक act करता है जब तक आपको बच्चा नहीं जाहेगे